दीघा से लेकर के कंगन घार तक परियोटकों को लेकर जाएगी महातमा गानी सेतु पूल है यहाँ पर तमाम दरे के छोटे बड़े जहाज है लेकिन जिससे जहाज पर मैं हूँ काफी बिशाल काफी बड़ा है और यह शुरू हो जाएगा दस पंदर बिस ब्रोज में इसी जहाज क्योंकि खल देर रात में यह जहाज आया है उसरे जहाज सफर करने के लिए और दुसरे जहाज से पार करकर अब पाच्छमा जहाज पार करके आया हूं इसनुए नवीले में आप देख रहें से साइटियों मैं देवेंदर सिंग लड़्डू इस वक्त हम है पटना के पटना सिटी के गाय घाट जेटी आप कह सकते हैं कि भारतिये अंत दिर्शिये जल्मार्गर प्राधिकरन का यह हां जब देखेंगा तो काफी खुब्सूरत एक्साइट लगड़ा इसके पुर्व मैंने एक खबर बनाया थी वह खबर था पटना साहिब के कंगन घाट से जी हां उसका खबर मैं रिपीट करने के लिए आया हूं बज़ा मैं बतलाता हूं वह खबर है बिहार से दो अस्तानों से हो कह सकते हैं कि भागलपुर से कहलगाओं तक है तो दूसरा अपना बिहार के राधानी पटना से खासकर के पटना साहिब सीखों के दसमें गुर्गमिक्षी मराज की जनवस्त्री कंगन घाट कंगन घाट लोग दूर दरास्तों लोग आते हैं दर्शन करने के लिए गंगय मैया को वहां से लेकर दिग्घा घाट याप कर सकते हैं कि एक लुभाना आपके सकते लुप्त उठा सकते हैं इसी जहाज क्योंकि कल देर रात में यह जहाज आया है इसी जहाज पर मैं भी हूँ और काफी चीज वह आपको अबगत करवाऊंगा क्या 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 फैसलिटी है बन रहीएगा यहां कि जो चालक है मैं उनसे भी मैं बात करूँगा कि आपको कैसा लग रहा है पतना साहिव पटना सिटी से पहली बार यात्रा देखा जाए तो काफी संख्या में लोग आते हैं नौका से सफर करते हैं लेकिन पहली बार बहुत बिशाल जहाज में सफर करना कहीं एक डिरिश्ष है यह देखें गंगा मैया का जिर निर्मान कारा भी चल रही है लेकिन यहां का जब दीज देखी का तो नजारा काफी एक्साइटेट लोग है और गंगा मैया का वैसे देखी का तो गंगा की धार जो है काफी तेज है उस तेज में बड़ा सा जहाज चलना कहीने कहीं लोगों को लुभाने का यह पहला मौका ह होगा और यह है महात्मा गानी सेतु पूल है यहां पर तमाम तरह के छोटे बड़े जहाज है लेकिन जिससे जहाज पर मैं हूँ काफी बिशाल काफी बड़ा है यह देखिए और यह साथ देखी का तो गंगा मैया का यहां दिरिश्य है यह नीचे का फलोर है यह यह तमाम तरह के यहां पर सेफ्टी रखा हुआ है के ऊपर का फ्लोर का भी देखता हूँ वहां का नजारा लोग कैसे विखते हैं वैसे उपर जाने का आदेश नहीं है लेकि मैंने आधेश लिया है आधेश लेना बिल्कुल जायज है और पालन करना चाहिए चलता हुआ इसी सीडी के रहने के लिए भी है और इसमें ऊवन्हीं जाहाज इसमें अगर इस सरकहरें सपरिछ यहार से चलता है तो प्रटो को बहुत ही अच्छा लगेगा और बिहार सरकार को भी बजट प्राइबर हूं जहाज कहां से यह जहाज कलकता से यह इसको पिहार सरकार का एक योजना है गंगा में प्रेटन को बढ़ावा देना इसके लिए यह जहाज प्रेटन को बढ़ाव मिलेगा बिहार की आमदनी बढ़ेगी और लोगों को रोजगार मिलेगा यह काफी अच्छा योजना जो है बिहार सरकार द्वारा चलाए जा रहा है अगर आप खालन और लोगों के लिए। इसमें अगर आप खाने पीने की चाहते हैं तो बाहर से अपको मिल सकता इस सतना द्वारा खुटरा ओब को जो गंगा आर्ती होता है बहुत ही अच्छा ये बिहार सरकार दोरा चलाए गया योजना है और काफी फाइदे मंद है लोगों के लिए लोग उसे बहुत लुप टठाएंगे बहुत इंज्वाय करेंगे लोग इसे रोजगार भी बढ़ेगा नदी में परेटन का भी लिए यह थोड़ा से हमारे प्रोसेस में चल रहा है और यह चुरू हो जाएगा दस पंद्रे बिस ब्रोज में आप भी उस्चाहित है हां मैं बहुत हुँ हूँ मैं चाहता हूं कि ऐसे जहाज और भी चले ऐसे बहुत से जहाज ऐसे चले गंगा में चलेगा लोगों को आपको डॉल्फिन में लेगी एक खेलते हुए आपको डॉल्फिन दिखाई दे देगी और यह गंगा का पानी जो है बहुत पवित्र पानी है यह सबसे पवित्र नदी मैं कह सकता हूं आप इसका पानी कभी नहीं सड़ता है कभी खराब नहीं होता है यह बहुत ही कर небольш और यह क्या है यह को हम मास्क कहते हैं यह जहाज हम लोग रात में चलाते हैं तो हम इसका यूज करते हैं जैसे हम लोग जहाज को करे अगर हम बीक में और हम देए, और हम भी दे खड़ा है और हमें उसके बगल से जाना है तो बस तयार हो जाएए और खास करके पटना सिटी कंगन घाट से जनारधन घाट दिग्धा से एक काफी खुबसूरत है और मन को लुभाना मन को मोह लेने वाली चीज है गंगा का सफर को नहीं चाहता है वैसे तो असमान में तो लोग जाते हैं सफर करते हैं शड़क मार्क से करते हैं लेकि गंगा मार्क से करने का कुछ मज़ा ही मज़ा है एससाइटू आप देखते रहिए लाइक कीजिए जहिन